क्या आपको पता है कि आप अपने एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो ऑफ स्टॉक से टेन परसेंट तक का एक्स्ट्रा रिटर्न कमा सकते हो, वो भी एकदम गारंटीड, और ये रिटर्न्स आपके एफडी जितना ही सेफ होंगे, और ये करने के लिए आपको कुछ भी एक्स्ट्रा करने की जरूरत नहीं है। एंड ये सब पॉसिबल है through a mechanism called SLBM, that is stock lending and borrowing mechanism. तो क्या है ये, ये किस तरह वर्क करता है और हम इसका यूज़ कैसे कर सकते हैं, ये सब हम जानेंगे इस वीडियो में। So hi guys, this is Siddharth and you are on Investors Way. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप में से कई सारे लोग, चाहे वो इन्वेस्टर्स की कैटेगरी में आते हों चाहे ट्रेडर्स, हमारे पोर्टफोलियो में कुछ ऐसे स्टॉक जरूर होते हैं जिन्हें हम लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हैं और जिनसे हम लॉन्ग टर्म में प्राइस एप्रिसिएशन एंड डिविडेंड के फॉर्म में इनकम कमाना चाहते हैं। अब आप इन्हीं स्टॉक से एक और एक्स्ट्रा भी इनकम कमा सकते हो थ्रू SLBM। तो जैसा कि आपको नाम से समझ में आ रहा होगा, stock lending and borrowing mechanism, यहाँ पर आप अपने जो स्टॉक्स है उनको लेंड करते हो यानी रेंट पे देते हो, और दूसरा पर्सन जो आपसे बोरो कर रहा है स्टॉक वो आपको इनका रेंट पे करता है। अब ये रेंटिंग पीरियड कितना होता है ये भी आप डिसाइड करते हो। It can be as little as one month और इससे ज़्यादा भी यानी एक साल तक भी हो सकता है, एंड उसी के अकॉर्डिंग आपको इससे इंटरेस्ट पेमेंट मिलता है। और इसकी बेस्ट बात यह है, जितने ड्यूरेशन में आपने स्टॉक को लेंड किया है उतने बीच में जितना भी स्टॉक का जो प्राइस एप्रिसिएशन होगा वो भी आपको ही मिलेंगे। अब वैसे तो ये मैकेनिज्म कई सारे डिस्काउंट ब्रोकर्स में अवेलेबल होता है, बट इस वीडियो में हम पर्टिकुलरली Zerodha के केस में ही डिस्कस करेंगे एंड मैं आपको Zerodha के केस में ही बताऊंगा कि आप ये मैकेनिज्म को कैसे स्टार्ट कर सकते हो। सो इन केस अगर आप Zerodha में अपना डीमैट अकाउंट खुलवाना चाहते हो तो आप डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक से अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो। अब हम समझते हैं कि ये मैकेनिज्म वर्क किस तरह करता है। अब I am sure आप में से कई सारे लोगों के दिमाग में चल रहा होगा कि यार हमने स्टॉक का बाय करना और सेल करना तो सुना था, ये बोरो करना क्या होता है और कोई भी पर्सन हमसे बोरो क्यों करेगा स्टॉक को। तो बेसिकली इसका मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू पूरा मैकेनिज्म समझाता हूँ। तो मान के चलते हैं मेरे पास आईसीआईसीआई बैंक के 100 शेयर्स हैं और आज हर शेयर की वैल्यू है eight hundred and forty rupees in the market. अब मान के चलते हैं अगर मैं इनकी टोटल वैल्यू निकालूं तो वो निकल के आएगी एट्टी फोर थाउजेंड रुपीज़। अब let suppose there is a trader in the market जो कि आईसीआईसीआई बैंक के शेयर्स पे ट्रेड करना चाहता है। अब इस ट्रेडर का प्रिडिक्शन है कि आईसीआईसीआई बैंक जिसका जो करंट शेयर प्राइस है वो एट फोर्टी का है, वो एक महीने बाद गिर के सेवन हंड्रेड रुपीज़ के अराउंड आ जाएगा। अब इससे प्रॉफिट कमाने के लिए ये हमसे हंड्रेड जो हमारे शेयर्स थे वो बोरो करता है और इस केस में हम मान के चलते हैं कि पर शेयर की जो borrowing कॉस्ट आएगी एक मंथ की वो निकल के आ रही है थर्टी रुपीज़, यानी इस केस में वन मंथ के बाद वो हमें सौ शेयर्स का three thousand rupees as a rent pay करेगा। अब हमसे शेयर बोरो करने के बाद वो इन एट फोर्टी रुपीज़ के शेयर्स को मार्केट में सेल कर देगा और टोटल जो उसके पास पैसे आएंगे वो आएंगे एट्टी फोर थाउजेंड रुपीज़। अब मान के चलते हैं उसकी जो प्रिडिक्शन है वो सही निकलती है और एक महीने बाद आईसीआईसीआई बैंक के जो शेयर्स हैं वो गिर के सेवन हंड्रेड रुपीज़ पर शेयर की कॉस्टिंग पे आ जाते हैं। अब इस पॉइंट ऑफ टाइम पे वो इन शेयर्स को बाय कर लेगा सेवन हंड्रेड रुपीज़ के प्राइस पे, जबकि उसको सेल किया था उसने एट्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ के प्राइस पे। तो इस केस में अगर आप इसका selling price minus buying price देखोगे तो इसका फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट निकल के आ रहा है। अब इसके बाद ये हमें हमारे सौ शेयर्स वापस कर देगा एंड एडिशनल तीन हज़ार रुपये भी वापस कर देगा। तो इसका जो आप नेट प्रॉफिट कैलकुलेट करोगे वो सब कुछ काटने के बाद eleven thousand rupees net profit आ जाता है।
अब इस केस में सबका बेनिफिट इस तरह हुआ कि एक पर्सन जिसने अपने कोई भी पैसा नहीं लगाया और केवल तीन हज़ार रुपये रेंट पे किया, उसके बदले उसने ग्यारह हज़ार रुपये कमा लिए और एज एन इन्वेस्टर हमें हमारे शेयर्स भी वापस मिल गए और उसके साथ एक अच्छा खासा रिटर्न भी मिल गया। नाउ आई होप आपको ये सिंपल प्रोसेस समझ में आ गया होगा, बट I know आपके दिमाग में कई सारे क्वेश्चन चल रहे होंगे, तो अब उन क्वेश्चंस पे आते हैं। तो सबसे पहला और यूजुअल क्वेश्चन जो आपके दिमाग में आ सकता है कि यार व्हाट इफ जिस पर्सन को हमने जो शेयर्स हैं वो हमने लेंड किए, अगर उसने वो शेयर्स टाइम पे वापस नहीं किए या वापस ही नहीं किए, तो इस केस में आपको बता दूं ये जो पूरी ट्रांजैक्शन थी ये Zerodha के थ्रू होल्ड की गई थी। तो इस केस में Zerodha की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी बनेगी कि वो हमारे शेयर्स प्लस उसका जो रिटर्न है वो हमको वापस दिलवाए। तो इस केस में आपको कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपका ये पूरा प्रोसेस Zerodha पूरा करके देगा। सेकंड यूजुअल क्वेश्चन जो आपके दिमाग में आ सकता है वो है कि जिस ड्यूरेशन के बीच में हमने अपने स्टॉक को लेंड किया, अगर उसके बीच में वो कंपनी कोई स्टॉक स्प्लिट, बोनस या डिविडेंड अनाउंस करती है तो वो हमें मिलेगा कि नहीं। तो मैं आपको बता दूं इस केस में आपने अपने जो स्टॉक्स हैं उनको लेंड किया है, ना कि सेल किया है, और उसके जो रजिस्टर्ड ओनर हो वो आप ही हो। तो इस केस में उसके स्टॉक स्प्लिट, बोनस या डिविडेंड का सारा बेनिफिट आपको ही मिलेगा। अब एक थर्ड क्वेश्चन आ सकता है कि यार इस पूरे प्रोसेस से हम कितना रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं रिटर्न्स डिपेंड करते हैं कि जो शेयर्स आपने लेंड किए हैं उनकी मार्केट में डिमांड और सप्लाई कैसी है। तो अगर उसकी डिमांड ज़्यादा है तो उस केस में आपको इंटरेस्ट ज़्यादा मिलेगा। और अगर मैं आपको एक एवरेज रिटर्न बताऊं तो इस केस में आपको पाँच परसेंट से लेके कई सारे केसेस में बीस से लेके पच्चीस तीस परसेंट तक भी इंटरेस्ट मिल सकता है, बट इन एन एवरेज आप दस से लेके बारह परसेंट के बीच में रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकते हो। अब फोर्थ क्वेश्चन आपके दिमाग में आ सकता है कि यार अगर मैंने अपने स्टॉक को फॉर एग्जाम्पल तीन महीने के लिए लेंड किया, बट किसी वजह से मुझे वो तीन महीने से पहले ही वापस चाहिए, तो वो मुझे वापस मिलेंगे या नहीं। तो इस केस में आपको सारा प्रोसेस एफडी की तरह ही होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आपकी कोई एफडी है एक साल की और आप उसको मैच्योर होने से पहले ब्रेक कराते हो तो उस केस में आपको कुछ पेनल्टी या चार्जेस पे करने पड़ते हैं। तो इस केस में भी अगर आपने जो स्टॉक्स है उनको लेंडिंग पीरियड से पहले लोगे तो उस केस में भी आपको कुछ चार्जेस पे करने पड़ेंगे और आपको आपके स्टॉक्स वापस से मिल जाएंगे। अब हम देखते हैं कि Zerodha के केस में हम इस SLBM mechanism को किस तरह एक्टिवेट कर सकते हैं। तो आपको गूगल पे जाके केवल SLBM Zerodha type करना है एंड इसके बाद आपको जो लिंक मिलेंगे उसमें आपको पहला लिंक जो कस्टमर सपोर्ट वाला होगा उसको क्लिक करना है। इसको क्लिक करने के बाद आपको SLBM से लेके सारे इंस्ट्रक्शंस और सारी बातें बता दी जाएंगी, तो आप चाहें इसको पढ़ भी सकते हैं। नीचे आओगे, इधर आपको क्रिएट टिकट वाला ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्रिएट टिकट पे क्लिक करने के बाद एक जो पेज खुलेगा उसमें इस कमेंट बॉक्स में आपको अपनी क्वेरी डालनी है, यानी I want to avail SLBM mechanism for Zerodha. And इसके सबमिट करने के बाद आपसे ये आपका पासवर्ड पूछेगा अकाउंट का, एंड उसको सबमिट करने के बाद विद इन ट्वेंटी फोर से लेके फोर्टी एट आवर्स के अंदर आपका ये मैकेनिज्म है ये एक्टिवेट कर दिया जाएगा। अब ये काफ़ी अच्छा पैसिव इनकम का सोर्स है, खासकर उस टाइम पे जब ओवरऑल स्टॉक मार्केट आपको कोई भी रिटर्न नहीं दे रहा, जैसे कि हम एक से डेढ़ साल से देख ही रहे हैं, तो इस मैकेनिज्म के थ्रू आप एक रिटर्न कमा सकते हो। और अगर आप एक नए इन्वेस्टर हो तो आपको बता दूं, आज के टाइम चैट जीपीटी जो कि एक काफ़ी फेमस एआई टूल है, उसका यूज़ करके लोग पाँच से सात मिनट के अंदर अपने लिए एक परफेक्ट स्टॉक पोर्टफोलियो बना रहे हैं। और ये आप कैसे कर सकते हो उसके लिए आप स्क्रीन पे दी वीडियो को क्लिक कर सकते हो। सो अपार्ट फ्रॉम दिस, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिए, और अगर आपके इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। तो हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।